नमस्कार, डेश ओनलाइन में आपका स्वागत है, डिलन स्टोन मिला नाम के शक्स की 10-20 नहीं, बलकि कुल 96 संताने हैं, सोचिए उसे अपने ही बच्चों से मिलने के लिए नौकरी तक छोड़ देनी पड़ी, तब जाकर वक्त निकल सका, आपकी समझ से कोई आदमी अपनी जिन्दगी में कुल कितने बच्चे पैदा कर सकता है, आपने 20-25 बच्चों के पिता को ही देखकर हैरानी जताए होगी, लेकिन एक शक्स इसी दुनिया में ऐसा है, जिसके कुल 96 बायलोजिकल बच्चे हैं, वो अपने सारे बच्चों को जानता भी नहीं था, लेकिन जब उनसे मिलने की सोची तो, उसे अपनी नौकरी तक छोड़नी पड़ी, तब जाकर वक्त निकल सका, इससे भी ज़्यादा चौकाने वाली बात ये है, कि इतने बच्चों के पिता के उम सिर्फ 32 साल है, और अपने 96 बच्चों में से सिर्फ 25 को ही जानता है, अमेरिका की जॉ 90 बच्चों का पिता बन गया, पैसे के लिए बनता रहा पिता, डेली स्टार की रिपोर्ट के मुताबिक, डिलन स्टोन मिला ने 6 साल के अपने कोर्स के दोरान, पैसे कमाने के लिए स्पर्म डोनेशन का काम किया था, वो इसके हर सेशन के लिए 8200 रुप्य चार्ज करता थ और इस तरह पैसे कमा कर अपनी जरूरतों पर खर्च करता था, डेलन ने अपने जैविक बच्चों के 18 साल के होने के बाद स्पर्म बैंक को अपनी जानकारी शेयर करने की इजाजत दे दी, तब से उसके बच्चों से उसकी मुलाकात होनी शुरू हो गई, सबसे पहले साल 2020 में उसे 6 साल की बेटी और उसकी बहन से डायलन की मुलाकात हुई थी, दोनों ही उसकी बेटियां थी, अब तक 23 बच्चों से हुई है मुलाकात, अपनी स्पर्म बैंक आईडी को उसने जब फेस्बुक ग्रूप से जोगा तो उसे बहुत से ऐसे माता-पिता मिले जिनका परिवार बसाने में, उसने मदद की थी, अब तक वो अपने 23 बैलोजिकल बच्चों से मिल चुका है, उसने इसी काम के लिए नौकरी भी छोड़ दी है, और अब तक 9000 मील का सफर बच्चों को ढूंडने में टैकर चुका है, उसके पास बच्चों के नाम ओम, और पते की पूरी शीट है, जिसकी सहायता से वो अपनी जैविक संतानों से मिल रहा है,